यथार्थ मोक्ष प्रस्तुत कर रहा है दुर्गा शक्त शक्ति जैन्ती मंगला पाली धत्रकाली कपाली दुर्गा शमा शिवा धात्री अत श्री दुर्गा सप्तशदी प्रथम अध्या है मेधारिशी का राजा सुरत और समाधी को भगवती की महीमा बताते हुए मधुकैटब वद का प्रसंग सुनाना प्रथम चरित्र के प्रह्मारशी महाकाली देवता गायत्री छंद नंदा शक्ति रक्त दंतिका बीज अगनी तत्व और रिगवेद स्वरूप हैं श्री महाकाली देवता की प्रसंदा के लिए प्रथम चरित्र के जब में विनियोग किया जाता है खडगं चक्र गदेश उचाप परिखा छूलं बुशुन्डिं शिरह शंखं संदधतिं करैस्त्रि नयनाम सर्वांग भूशा वृतां नीलाश्म द्युति मास्य पाद दशकां सेवे महाकाली कां या मस्तव स्वपिते हरव कमल जो हन तुम मधुम कैटब हम बगवान विश्णु के सोजाने पर मधु और कैटब को मारने के लिए कमल जन्मा ब्रह्मा जी ने जिनका स्तवन किया था उन महाकाली देवी का मैं सेवन करता हूँ वे अपने दस हाथों में खड़क, चक्र, गदा, बान, धनुष, परिक, शूल, बुशुंड, मस्तक और शंकदारन करती हैं उनके तीन नेत्र हैं, वे समस्त अंगों में दिव्य आभूशनों से विबोशित हैं उनके शरीर की कांती नील मनी के समान हैं तथा वे दस मुख और दस पैरों से युक्त हैं मारकंडे जी बोले सूर्य के पुत्र सावरणी, जो आठवे मनु कहे जाते हैं, उनकी उत्पत्ती की कथा विस्तार पूर्वक कहता हूँ सुर्य कुमार महाभाग सारवणी, भगवर्ती महामाया के अनुग्रह से, जिस प्रकार मनवंतर के स्वामी हुए, वही प्रसंग सुनाता हूँ पूर्वकाल की बात है, स्वारोचिश मनवंतर में सुरत नाम के एक राजा थे, जो चैत्रवंश में उत्पन्न हुए थे उनका समस्त भूमंडल पर अधिकार था, वे प्रजाका अपने औरस पुत्रों की भात धर्म पूर्वक पालन करते थे तो भी उस समय कोला विद्वनसी नाम के क्षत्रिय उनके शत्रू हो गए राजा सुरत की दंडनीती बड़ी प्रबल थी, उनका शत्रूं के साथ संग्राम हुआ यद्यपी कोला विद्वनसी संख्या में कम थे, तो भी राजा सुरत युद्ध में उनसे परास्थ हो गए तव वे युद्ध भूमी से अपने नगर को लौट आए और केवल अपने देश के राजा होकर रहने लगे किन्तु वहाँ भी उन प्रबल शत्रूं ने उस समय महाभाग राजा सुरत पर आकरमन कर दिया राजा का बल क्षिर हो चला था इसलिए उनके दुष्ट, बलवान एवं दुरात्मा मंत्रियों ने वहाँ उनकी राजधानी में भी राज की असेना और खजाने को हतिया लिया सुरत का प्रबुत्व नश्ट हो चुका था इसलिए वे शिकार खेलने के बहाने गोडे पर सवार हो वहाँ से अकेले ही एक घने जंगल में चले गए वहाँ उन्होंने विप्रवर मेधा मुनी का आश्रम देखा जहां कितने ही हिंसक जीव परम शांत भाव से रहते थे मुनी के बहुत से शिष्य उस वन की शोभा बढ़ा रहे थे वहाँ जाने पर मुनी ने उनका सतकार किया और वे उन मुनी श्रेष्ट के आश्रम पर इधर उधर विचरते हुए कुछ काल तक रहे फिर मम्ता से आक्रिष्ट चित्त होकर वहाँ इस प्रकार चिंता करने लगे पूर्व काल में मेरे पूर्व जोने जिसका पालम किया था वही नगर आज मुझसे रहित है पता नहीं मेरे दुराचारी ब्रत्यगण उसकी धरम पूर्वक्रक्षा करते है या नहीं जो सदा मद की वर्षा करने बाला और शूर वीर था वो मेरा प्रधान हा थे अब शत्रवों के अधेन होकर ना जाने किन भोगों को भोगता होगा जो लोग मेरी कृपा धन और भोजन पाने से सदा मेरे पीछे पीछे चलते थे वे निश्चे ही अब दूसरे राजाओं का अनुसरण करते होंगे ओना पव्याई लोगों के द्वारा सदा खर्च होते रहने के घर अत्यंत कष्ट से जमा किया हुआ मेरा वो खजाना खाली हो जाएगा ये तथा और भी कई बाते राजासुरत निरंतर सोचते रहते थे एक दिन उन्होंने वहाँ विप्रवर मेधा के आश्रम के निकट एक वैशे को देखा और उससे पूछा भाई तुम कौन हो यहाँ तुम्हारे आने का क्या खारण है तुम शोक ग्रस्त और अनुमनी से क्यों दिखाई देते हो राजासुरत का यह प्रेम पूर्व कहा हुआ वचन सुनकर वैश्य ने विनीत भाव से उन्हें प्रणाम करके कहा वैश्य बोला राजन मैं धनियों के कुल में उत्पन एक वैश्य हूँ मेरा नाम समाधी है मेरे दुष्ट स्त्री पुत्रों ने धन के लोब से मुझे घर से बाहर निकाल दिया है मैं इस समय धन, स्त्री और पुत्रों से वंचित हूँ मेरे विश्वसनिय बंधों ने मेरा ही धन लेकर मुझे दूर कर दिया है इसलिए दुखी होकर मैं वन में चला आया हूँ यहां रहकर मैं इस बात को नहीं जानता कि मेरे पुत्रों की, स्त्री की और स्वजनों की कुशल है या नहीं इस समय घर में वे कुशल से रहते हैं अथवा उन्हें कोई कश्ट है वे मेरे पुत्र कैसे हैं? क्या वे सदाचारी हैं? अथवा दुराचारी हो गए हैं? राजा ने पूछा जिन लोभी स्तरी पुत्रादी ने धन के कारण तुम्हे घर से निकाल दिया उनके प्रती तुम्हारे चित में इतना स्नेह का बंधन क्यों है वैश्य बोला आप मेरे विशय में जैसी बात कहते हैं वह सब ठीक है किन तु क्या करूँ मेरा मन निश्ठुर्ता नहीं धारण करता जिन्होंने धन के लोभ में पढ़कर पिता के प्रती स्नेह पती के प्रती प्रेम तथा आत्मिय जन के प्रती अनुराग को तिलांजली दे मुझे घर से निकाल दिया है उन्ही के प्रती मेरे हिरदय में इतना स्नेह है महामते गुणहीन बंधुओं के प्रती भी जो मेरा चित इस प्रकार प्रेममगन हो रहा है यह क्या है इस बात को मैं जान कर भी नहीं जान पाता उनके लिए मैं लंबी सांसे ले रहा हूँ और मेरा अर्दय अतनेंद दुखित हो रहा है उन लोगों में प्रेम का सर्वता अभाव है तो भी उनके प्रती जो मेरा मन निष्ठुर नहीं हो पाता इसके लिए क्या करूँ मारकंडे जी कहते हैं ब्रह्मन तरदनंतर राजाओं में श्रेष्ट सुरत और वह समाधी नामक वैश्य दोनों साथ साथ मेधा मुनी की सेवा में उपस्थित हुए और उनके साथ यथा योग्य न्यायानों कूल विनैपूर्ण बरताव करके बैठे तरदपस्चाथ वैश्य और राजा ने कुछ वारतालाग आरंब किया राजा ने कहा भगवन मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ उसे बताईए मेरा चित अपनी अधीन ना होने के कारण वो बात मेरे मन को बहुत दुख देती है जो राज्य मेरे हाथ से चला गया है उसमें और उसके संपूर्ण अंगों में मेरे ममता बनी हुई है मुनिश्रेश्ट ये जानते हुए भी कि वो अब मेरा नहीं है अज्यानी की भाती मुझे उसके लिए दुख होता है ये क्या है इधर ये वैश्य भी घर से अपमानित होकर आया है इसके पुत्र, स्त्री और व्रत्यों ने इसे छोड़ दिया है स्वजनों ने भी इसका परिद्याक कर दिया है तो भी ये उनके प्रति अत्यांत हार्दिक स्नीह रखता है इस तरह से ये और मैं हम दोनों ही बहुत दुखी है जिसमें प्रत्यक्ष दोश देखा गया है उस विशय के लिए भी हमारे मन में ममुता जनित आकर्षन पैदा हो रहा है महाभाग हम दोनों समझदार है तो भी हमें जो मोह पैदा हुआ है ये क्या है विवे एक्षोन ये पुरोश के बहाँते मुझ में और इसमें ये मूढता प्रत्यक्ष दिखाई देती है रिशी बोले महाभाग विशय मार्ग का ज्यान सब जीवों को है इसी प्रकार विशय भी सब के लिए अलग-अलग है कुछ प्राणी दिन में नहीं देखते और दूसरे रात में ही नहीं देखते तथा कुछ जीव ऐसे हैं जो दिन और रात्री में भी बड़ाबर ही देखते हैं यह ठीक है कि मनुश्य समझदार होते हैं किन्तु केवल वे ही ऐसे नहीं होते पशू, पक्षी और म्रिग आदी सभी प्राणी समझदार होते हैं मनुश्यों की समझ भी वैसी ही होती है जैसी उन म्रिग और पक्षियों की होती है तथा जैसी मनुश्यों की होती है वैसी ही उनम्रिग पक्षि आद की होती है यह तथा अन्य बाते भी प्राय दोनों में समान ही है समझ होने पर भी इन पक्षियों को तो देखो यह स्वयम भूख से पीडित होते हुए भी मोहवश बच्चों की चोँच में कितने चाव से अन्न के डाने डाल रहे है नर्श्रेष्ट क्या तुम नहीं देखते कि यह मनुश्य समझदार होते हुए भी लोभवश अपने किये हुए उपकार का बदला पाने के लिए पुत्रों की अभिलाशा करते हैं यद्यपी उन सब में समझ की कमी नहीं है तथापी वे संसार की स्थिती बनाय रखने वाले भगवती महा माया के प्रभाव द्वारा ममतामय भवर से युक्त मोह के गैरे गर्त में गिराए गए हैं इसलिए इसमें आश्चर्य नहीं करना चाहिए जगदीश्वर भगवान विश्नु की योग निद्रा रूपा जो भगवती महा माया है उन्ही से यह जगत मुहित हो रहा है वे भगवती महा माया देवी ज्यानियों के भी चित्त को बल पूर्वक खीच कर मोह में डाल देती हैं वे ही इस संपून चराचर जगत की सिरिष्टी करती हैं तथा वे ही प्रसन्न होकर मनुश्यों को मुक्ती के लिए वर्दान देती हैं वे ही पराविद्या संसार बंधन और मोक्ष की हेतु भूता सनातनी देवी तथा संकून ईश्वरों की भी अधीश्वरी हैं राजा ने पूछा भगवन चिन्हें आप महा माया कहते हैं वे देवी कौन हैं ब्रह्मन उनका आविर्भाव कैसे हुआ तथा उनके चरित्र कौन कौन है ब्रह्म वे ताओं में श्रेष्ट महार्शे उन देवी का जैसा प्रभाव हो जैसा स्वरूप हो और जिस प्रकार प्रादुर्भाव हुआ हो वो सब मैं आप के मुख से सुनना चाहता हूँ रिशी बोले राजन वास्तों में तो वे देवी नित्य स्वरूपा ही है संपून जगत उनहीं का रूप है तथा उन्होंने समस्त विश्व को व्याप कर रखा है तथा पी उनका प्राकट्य अनेक प्रकार से होता है वह मुझ से सुनो यद्यपी वे नित्य और अजन्मा है तथा पी जब देवताओं का कार्य सिद्ध करने के लिए प्रकट होती है उस समय लोक में उत्पन्न हुई कहलाती है कल्प के अंत में जब संपून जगत एकारणों में निमग्न हो रहा था और सब के प्रभू भगवान विश्णू शेशनाग की शैया बिछाकर योग निद्रा का आश्रैले सो रहे थे उस समय उनके कानों के मैल से दो भयंकर असुर उत्पन्न हुए जो मधू और कैटब के नाम से विख्यात थे वे दोनों ब्रह्मा जी का वद करने को तैयार हो गए भगवान विश्णू के नाभिकमल में विराजमान प्रजापती ब्रह्मा जी ने जब उन दोनों भयानक असुरों को अपने पास आया और भगवान को सोया हुआ देखा तब एकागरचित होकर उन्होंने भगवान विश्णू को जगाने के लिए उनके नेत्रों में निवास करने वाली योग निद्रा का स्तवन आरंब किया जो इस विश्व की अधीश्वरी जगत को धारन करने वाली संसार का पालन और संहार करने वाली तथा तेज स्वरूप भगवान विश्णू की अनुपम शक्ति हैं उन्ही भगवती निद्रा देवी की भगवान ब्रह्मा स्तुती करने लगे ब्रह्मा जी ने कहा देवी, तुम्ही सुआह, तुम्ही स्वधा और तुम्ही वश्टकार हो स्वर्भी तुम्हारे ही स्वरूप है तुम्ही जीवन दाइनी सुधाव नित्य अक्षर प्रणव में अकार, उकार, मकार इन तीनों मात्राओं के रूप में तुम्ही इस्तित हो तथा इन तीनों मात्राओं के अतरिक जो बिंदु रूपा नित्य अर्ध मात्रा है जिसका विशेश रूप से उच्चारन नहीं किया जा सकता वह भी तुम ही हो देवी तुम ही संध्या, सावित्री तथा परम जननी हो देवी तुम ही इस विश्व ब्रह्मान को धारन करती हो तुम से ही इस जगत की स्रिष्टी होती है तुम ही से इसका पालन होता है और सदा तुम ही कल्ब के अंत में सबको अपना ग्रास बना लेती हो जगनमाई देवी इस जगत की उत्पत्ती के समय तुम स्रिष्टी रूपा हो पालन काल में स्थिती रूपा हो तथा कलपांत के समय सनहार रूप धारण करने वाली हो तुम्ही महा विद्या, महा माया, महा मेधा, महा स्मृति, महा मोह रूपा, महा देवी और महा सुरी हो तुम्ही तीनों गुणों को उत्पन्न करने वाली सबकी प्रकृति हो भयंकर काल रात्री, महा रात्री और मोह रात्री भी तुम्ही हो तुम्ही श्री, तुम्ही ईश्वरी, तुम्ही री और तुम्ही बोधस्वरूपा बुद्धी हो। लज्जा, पुष्टी, तुष्टी, शांती और क्षमाभी तुम्ही हो। तुम खड़ग धारिनी, शूल धारिनी, घोर रूपा तथा गदा, चक्र, शंक और धनुष धारण करने वाली हो। बान, भुशंडी और परिक ये भी तुम्हारे अस्त्र हैं। तुम सौम्मे और सौम्मे तर हो। इतना ही नहीं जितने भी सौम्मे एवं सुंदर उन सब की अपेक्षा तुम अत्यधिक सुंदरी हो। पर और अपर सबसे परे रहने वाली परमेश्वरी तुम ही हो। सर्वस्वरूपे देवी कहीं भी सत-सत-रूप जो कुछ वस्तुएं हैं उन सब की जो शक्ति है वह तुम ही हो। ऐसी अवस्था में तुम्हारे और सनहार करते हैं उन भगवान को भी जब तुमने निद्रा के अधीन कर दिया है तब तुम्हारी स्तुती करने में यहां कौन समर्थ हो सकता है मुझको भगवान शंकर को तथा भगवान विश्णु को भी तुमने ही शरीर धारण कराया है अतह तुम्हा रिस्तुती करने की शक्ति किसमे है देवी तुम तो अपने इन उदार प्रभावों से ही प्रशन सित हो ये जो दोनों दूरधर्ष, असुर, मधु और कैटब हैं इनको मोह में डाल दो और जगदीश्वर भगवान विश्णु को शिग्रही जगा दो साथ ही इनके भीतर इन दोनों महान असुरों को मार डालने की बुद्धी पुत्पन कर दो रिशी कहते हैं राजन, जब ब्रह्मा जी ने वहां मधु और कैटब को मारने के उद्धेश से भगवान विश्णु को जगाने के लिए तमो गुण की अधिश्ठात्री देवी योग निद्रा की इस प्रकार स्थुती की तब वे भगवान के नेत्र, मुक्त, नासिका, बाहु, रुदय और वक्ष स्थल से निकल कर अवेक्त जनमा ब्रह्मा जी की दृष्टी के समक्ष खड़ी हो गई योग निद्रा से मुक्त होने पर जगत के स्वामी भगवान जनारदन उस एकारणव के जल में शेशनाग की शैया से जाग उठे फिर उन्होंने उन दोनों असुरों को देखा वे दुरात्मा मधू और गैटब अत्यंत बलवान तथा पराक्रमी थे और क्रोध से लाल आँखे किये ब्रह्मा जी को खा जाने के लिए उद्योग कर रहे थे तब भगवान श्रीहरी ने उठकर उन दोनों के साथ पाँच हजार वर्षों तक केवल बाहु युद्ध किया वे दोनों भी अत्यंत बल के कारण उनमत हो रहे थे इदर महा माया ने भी उन्हें मोह में डाल रखा था इसलिए वे भगवान विश्णु से कहने लगे हम तुम्हारी वीर्ता से संतुष्ट हैं तुम हम लोगों से कोई वर मांगो श्री भगवान बोले यदि तुम दोनों मुझ पर इतना ही प्रसन हो तो अब मेरे हाथ से मारे जाओ बस इतना सा ही मैंने वर मांगा है यहां दूसरे किसी वर से क्या लेना है रिशी कहते हैं इस प्रकार दोखे में आ जाने पर जब उन्होंने संपून जगत में जल ही जल देखा तब कमल नयन भगवान से कहा जहां प्रिथ्वी जल में डूबी हुई ना हो जहां सूखा स्थान हो वहीं हमारा वद्ध करो रिशी कहते हैं तब तथास तु कहकर शंक चक्र और गदाधारण करने वाले भगवान ने उन दोनों के मस्तग अपनी जांग पर रखकर चक्र से काट डाले अपनह तुमसे उनके प्रभाव का वरणन करता हूं सुनो इस प्रकार शिरी मारकंडे पुरान में सारवरनिक मनवंतर की कथा के अंतरगत देवी महात्मय में मदू कैटब वद नामक पहला अध्याय पूरा हुआ हुआ झाल